यदि x plus two x square plus p x plus two q का गुणनखंड हो तो p और p plus q का मान चार हो तो p और q ज्ञात कीजिए। देखो प्रश्न में दिया गया है कि x plus two इस दिए गए बहुपद का गुणनखंड है। अगर ये इसका गुणनखंड है तो x plus two को जीरो रखने पर, मान लो x plus two को हमने जीरो रखा तो हमें मिलेगा x बराबर माइनस दो। इस माइनस दो के मान को अगर इस बहुपद में रखा जाए तो इसका मान शून्य होना चाहिए। तो हमें पहले से ही दिया हुआ है कि यह इसका गुणनखंड है, अर्थात हम लिखेंगे यहाँ पे x plus दो x square plus p x plus दो क्यू का गुणनखंड है, का गुणनखंड है, इसलिए x का मान कितना आया था माइनस दो, माइनस दो यहाँ रखा, माइनस दो का वर्ग माइनस प्लस p गुणा माइनस दो प्लस टू क्यू बराबर जीरो होना चाहिए। इसको हल करते हैं हम तो ये आएगा चार, दो का वर्ग चार आ गया, माइनस दो पी प्लस दो क्यू बराबर जीरो। इन सभी को हम दो से भाग कर सकते हैं क्योंकि सभी में दो से कटने वाले नंबर हैं। सबको दो से भाग किया, दो माइनस पी प्लस क्यू बराबर जीरो। ये एक हमें समीकरण मिल गया। यहाँ से किसी एक का मान निकाल लेते हैं। मान लो चलो हम p का मान निकालते हैं, q का मान निकाल लेते हैं। Q का मान निकाला हमने तो p को और दो को उधर ले जाते हैं, तो उधर p plus p minus दो आ गया। इस तरह q का मान आ गया हमारे पहले दिए गए प्रश्न से, जो पहले दी गई स्थिति थी उससे। अब दोबारा हमें दिया गया है कि p plus Q बराबर चार है। देखो दिया है कि p plus Q बराबर चार है, p plus Q बराबर चार है। Q का मान तो हम निकाल चुके हैं p के रूप में, तो देखो q का मान p के पदों में है तो यहाँ रख देंगे हम p plus Q, Q का मान निकाला हमने p minus दो में, तो ये बराबर चार आ गया। इस तरह हमारे पास सिर्फ एक ही चीज़ बचेगी p, ये दो p आ गया और इस दो को उधर ले जाएंगे तो छः हो जाएगा, टू पी बराबर सिक्स और p बराबर छः बटे में दो मतलब तीन आ गया। अब यहाँ p का मान तीन आ गया है, p के मान को वापस यहाँ रख दो। मान लो ये समीकरण एक है तो समीकरण एक से समीकरण एक से q बराबर तीन माइनस दो अर्थात एक, तो p का मान तीन आ गया और q का मान एक।